बताई हैं पे बिहार कॉंग्रेस के लोग ये लोग जो बहुत विकास की बाते करते हैं, इमानदारी की बाते करते हैं, हाथ कंगन को आर्सी क्या ये तो सामने सामने की बात है ना? इसको तो जुटलाया नहीं जा सकता ये लोग जो बोलते हैं कि इन लोग के पास तो कोई काम आ रही हैं जहां पे अलमारियां नगदी से भरी पड़ी हैं जिसको संभवता गिनने में दिनों लग गए हैं अभी तक भी इसकी काउंटिंग चली रही आखरी जानकारी जो मिली थी 290 करोड के आसपास की नगदी बरामत हुई थी और अभी भी कई बैक्स वाकी हैं तो ऐसे में बताएं कॉंग्रेस के नेता कॉंग्रेस के नेताओं को इन बातों का जवाब देना जरूरी है यह लोग जो बात बात के विक्टिं काड़ के जब बहार प्रभीयों के डिने पे सवाल उठाते हैं इन तमाम बातों का जवाब देना बिहार कॉंग्रेस क्या वो इनको स्विकार करती है राहूल जी जब भारत जोड़ो यात्रा पर निकलते हो और संभवता चर्चा हो रही है कि दूसरा चरन होगा दूसरा चरन इस टू-वेस्ट य आएंगे तो जब वो बिहार अगर वो आएंगे तो क्या वो इस बात से सहमत है कि जब तेलंगाना के डिने को बिहार के डिने से बहतर तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री जो की कॉंग्रेस के हैं जब वो इन बातों को कहते हैं हकीकत है कि कॉंग्रेस की फजियत से विसी ब बना पाती इनी कार्णों की वज़ा से जहां इनके लोग भूल जाते हैं कि कॉंग्रेस अगर या तो आप मान लीजे भाईया कि छेत्रिय पार्टी ही बनकर रहेगे यह कॉंग्रेस अगर सिर्फ तेलंगाना में कॉंग्रेस को राजनीती करनी है तो यह बयान बिल्कुल सही ह भाईया फिर आप बाकी राज्यों के डियने को आप गाली दीजे एक छेत्रिय दला बनकर रह जाईए पर अगर आप एक राश्टिय पार्टी हैं और राश्टिय पार्टी अगर आप अपने आपको बनाए रखना चाहते हैं तो इस तरीके से छेत्रवाद नहीं चलेगा अब एक राश्टिय को आप गाली देंगा और दूसरे राश्टिय में राश्टिय करेंगा